Hello friends, Radhe Radhe and welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ कान्हा जी की ये हैवी पोशाक बनाने का तरीका शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर टेट्रोन ले ली है। ये सिंपल टेट्रोन है, इसकी लंबाई और चौड़ाई ट्वेल्व इंच है, यानी कि ये टेट्रोन का एक चकोर पीस है जो लंबाई और चौड़ाई में बराबर है। अब मैंने इसको एक बार बीच से फोल्ड किया तो ये डबल फोल्ड हो गया। उसके बाद मैंने इसको एक बार इस तरीके से फोल्ड कर दिया तो अब ये हो गया है फोर फोल्ड। अब देखिए जिस तरह से हम आ, सर्कल कट करते हैं ना, कोई भी सर्कल बनाने के लिए हम इस तरीके से मार्किंग करते हैं, तो हम हमें यहाँ पर छः इंच का एक इस तरह से सर्कल ड्रॉ कर लेना है। आप चाहे तो किसी प्लेट की हेल्प या थाली की हेल्प भी ले सकते हैं, जो आपकी पोशाक के इक्वल हो उसके हिसाब से। तो मेरे कान्हा जी हैं सात नंबर के और मेरे कान्हा जी अभी कुछ ही दिन पहले हमारे घर पर आए हैं। तो जब इनकी लिए मैं शॉपिंग कर रही थी, सामान खरीद रही थी, तो मैंने मार्केट में इस ड्रेस की प्राइस पूछी तो मैंने कहा पाँच सौ रुपये बहुत महंगी मुझे लगी। तो इसलिए मैंने ड्रेस परचेज़ करने से अच्छा था मैंने पाँच सौ रुपये में सामान परचेज़ कर लिया। और पाँच सौ रुपये में आप यकीन मानिए मेरी सात आठ ड्रेस बन गई, हैवी भी और मीडियम साइज़ की भी। अब देखिए अगर मैं सात आठ ड्रेस बाहर से परचेज़ करती तो वे मुझे काफ़ी कॉस्टली पड़ती। तो जैसे हम अपने लिए पैसे बचाते हैं वैसे ही मैंने अपने कान्हा जी के लिए भी सेविंग कर ली। तो सर्कल हमारा तैयार हो गया है। अब उसके ऊपर हम फैब्रिक के ऊपर इसे रखेंगे और यहाँ पर एक रफ स्टिच लगा देंगे। आप चाहे तो इसे पेस्ट भी कर सकते हो या फिर टेट्रोन आप चिपकाने वाली भी ले सकते हो। मेरे पास चिपकाने वाली टेट्रोन नहीं थी इसलिए मैंने सिंपल टेट्रोन का यूज़ किया है। अब जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था उसे मैंने कट कर दिया है। अब मैंने एक और पीस लिया है, उसके ऊपर मैंने इस तरीके से इसे रख लिया है। अब इसको मैं फैब्रिक ग्लू की हेल्प से पेस्ट करूँगी। आप चाहे तो सिलाई भी लगा सकते हैं, वो आपकी इच्छा है। मैंने यहाँ पर लिया है ये फेविक्रिल का फैब्रिक फैब्रिक ग्लू। ये दस या पंद्रह रुपये का कीप आपको मिल जाता है और ये वॉश होने के बाद भी छूटता नहीं है। तो वैसे तो इसके ऊपर सिलाई लग जाएगी, इसमें काफ़ी ज़्यादा मजबूती आ जाती है, आप इसे इजीली वॉश कर सकते हैं। लेकिन हाँ ये है कि आप रोज़ रोज़ इसे वॉश नहीं कर सकते। आप जैसे फेस्टिवल वगैरह पर हैवी ड्रेस हम पहनाते हैं तो उसे वॉश करके आप रख सकते हैं। मैंने ये ड्रेस जन्माष्टमी पे बनाई थी और अब तक मैं इसे तीन चार तीन चार बार वॉश कर चुकी हूँ, इसका अभी तक कुछ नहीं बिगड़ा। तो मैंने देखिए एक इंच एक्स्ट्रा रखते हुए सर्कल को कट किया था, उसके बाद मैंने इसे ऊपर की तरफ फोल्ड कर दिया है। तो जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे मैं कट कर दूंगी। और देखिए मैं पहली बार ही अपने कान्हा जी के लिए ड्रेस बना रही हूँ, तो मैंने सोचा कि आपके साथ भी शेयर कर देती हूँ। अगर आपको अच्छी लगेगी तो मैं और भी जो ड्रेस बनाऊँगी उनकी वीडियो भी आपके लिए लाती रहूँगी। अब मैंने इसको सेंटर से फोल्ड कर लिया है और सेंटर से फोल्ड करने के बाद इसके ऊपर मैंने निशान लगा दिया है। अब देखिए जहाँ पर हमारी टेट्रोन थी ना, जो बीच वाला हमने कमर का पार्ट रखा था, वो हमें हाथ से महसूस हो रहा था, तो वहीं पे मैंने सिलाई लगाकर इसको पक्का कर लिया है।
अब दोनों सिलाई के बीच में मैं कट लगाकर इस फैब्रिक को कट करके अलग कर लूँगी। इस तरह की ड्रेस आजकल काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है और आपको इस तरह के बने बनाए बेस भी मार्केट में मिल जाते हैं। बेस लाकर आप अपने अकॉर्डिंग उसे डेकोरेट कर सकते हैं। और ये ड्रेस आपको पच्चीस रुपये, बीस रुपये, तीस, पैंतीस रुपये इंच के हिसाब से मिलती है। इस तरह की मैंने कितनी ड्रेस देखी थी अपने कान्हा जी के लिए, लेकिन वे मुझे मतलब मुझे पसंद नहीं आई, क्योंकि देखिए जिसको काम आता है ना उसको बाहर का काम पसंद नहीं आता। बड़े बड़े टाँकों से बना रखी थी, बिल्कुल फिनिशिंग नहीं थी और प्राइस उनके पाँच सौ, सात सौ, चार सौ, तीन सौ रुपये से कम की कोई ड्रेस नहीं थी। तो अब देखिए मैंने ये यहाँ पर नेट का फैब्रिक लिया है और ये पट्टी है, इसकी लंबाई है पैंतालीस इंच और इस पट्टी की चौड़ाई है छः इंच, छः, साढ़े छः इंच। तो अब देखिए इस तरीके से मैं यहाँ पर प्लेट्स बना लूँगी और प्लेट्स मुझे इस तरीके से बनानी है कि मतलब ऊपर का जो ये सर्कल का छोटा सर्कल है ना, बीच में कमर वाला पार्ट है, उसके हिसाब से। तो मैं यहाँ पर एक प्लेट के ऊपर ही बिल्कुल छोटी छोटी एक एक इंच की प्लेट सेट करती चली जाऊंगी। बहुत अच्छे से हमें प्लेट्स बनानी है। और ये मैंने साढ़े तीन पट्टी यूज़ की हैं, यानी कि तीन पट्टी मैंने पैंतालीस पैंतालीस इंच की यूज़ की है और एक मैंने पैंतालीस का हाफ यानी कि बाईस तेईस इंच के आसपास एक पट्टी मैंने यूज़ किया है। साढ़े तीन पट्टी मैंने इसमें सर्कल में स्टिच किए हैं। तो पहले मैं यहाँ पर प्लेट्स बना रही हूँ पट्टी की, जो ये नेट की पट्टी है, और ये नेट आपको इजीली मार्केट में मिल जाएगी। और इसको ना मतलब थोड़ी खड़ी खड़ी सी होती है और थोड़ी साइनी सी नेट ही होती है। सॉफ्ट वाली जो नेट है उससे ये ड्रेस नहीं बनेगी, जो ये थोड़ी हार्ड से वाली होती है इससे बनेगी और इसी से इसका लुक भी आता है। और ये नेट अगर आप वैसे लोगे रिटेल में तो आपको पच्चीस रुपये मीटर पड़ेगी और अगर आप होलसेल में लोगे तो आपको ये दस या पंद्रह रुपये मीटर पड़ जाएगी। और जितने भी ये सामान मैंने यूज़ किए हैं उन सब की प्राइस भी मैं आपको साथ के साथ बताती चली जाऊंगी। तो अब देखिए ये पैंतालीस इंच लंबी पट्टी को मैंने सिर्फ एक या डेढ़ इंच के स्पेस में प्लेट डालकर तैयार कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर दूसरी पट्टी को स्टिच नहीं किया है, इसके ऊपर ही ऐसे रख के प्लेट बनाती चली गई हूँ मैं। आपको बिल्कुल ध्यान से देखना है किस तरीके से मैं बनाती जा रही हूँ। अब देखिए मैंने दूसरी पट्टी को भी प्लेट डालनी शुरू कर दिया है। इसी तरीके से मैं तीसरी पट्टी लगाऊंगी और इसी तरीके से जो हाफ वाली पट्टी है वो भी मैं लगाकर स्टिच कर लूँगी। तो अब देखिए हमारी जो ये फ्रिल है ये बनकर तैयार हो गई है। अब मैं इसकी कमर आपको बता देती हूँ। तो देखिए ये सात इंच के लगभग आ रही है, सात इंच पूरा नहीं था। तो देखिए इस तरीके से अब मैं इसके ऊपर रखूँगी और इसे स्टिच कर लूँगी। अब मैं आपको यहाँ पर एक तरीका और बताती हूँ। अगर आपकी फ्रिल बड़ी हो गई है तो आप थोड़ा सा इसे नीचे को सरका सकते हैं, यानी कि सर्कल से थोड़ा नीचे लगा सकते हैं। और अगर आपकी फ्रिल छोटी हो गई है तो आप इस तरीके से इसे थोड़ा सा ऊपर निकाल के सेट कर सकते हैं, जैसे मैं कर रही हूँ। वैसे मैंने अब तक जितनी भी ड्रेस बनाई है ना, थोड़ा सा मैं इसको ऊपर निकाल के ही सेट करती हूँ। उससे क्या होता है, पीछे की तरफ से मैं इसकी कटिंग कर देती हूँ तो ड्रेस में एक अच्छी फिनिशिंग आ जाती है। तो ऊपर की तरफ से हम पहले स्टिच करेंगे, जो हमारा छोटा सर्कल है, कमर वाला पार्ट है, और साइड से भी स्टिच कर देंगे। अब देखिए अब हमें क्या करना है, जो ये एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे हम कट कर देंगे और नीचे की तरफ से हम इसे कट कर देंगे। जो ये नेट हमारी नीचे की तरफ निकली हुई है ना कमर वाले पार्ट में, इसको भी हम कट कर देंगे। ये मैंने सेवन नंबर के कान्हा जी के लिए बनाई है, मेरे ठाकुर जी जो हैं सात नंबर के हैं। आप चाहे तो पाँच छः नंबर के लिए भी इसी तरीके से बना सकते हैं, बस आपको हाफ हाफ इंच का अंतर रखना होगा। जैसे कि मैंने ये छः इंच का सर्कल लिया है, आप वहाँ पर अगर आप छः नंबर के लिए बना रहे हैं तो आप साढ़े पाँच इंच का ले सकते हो और इसी तरीके से घटाते हुए आप अपने कान्हा जी के लिए मेजरमेंट निकाल सकते हो। अब देखिए जो ये प्लेट्स हैं ऊपर की तरफ से हमने बहुत छोटी छोटी लिए हैं। अब हमें नीचे की तरफ इनको इस तरीके से सेट करना है जो ये हमारे सर्कल पर पूरी अच्छे से सेट हो जाए और जो नीचे हमने अस्तर का कपड़ा लगाया है वो हमारा विजिबल ना हो। यहाँ पर देखिए मैंने थोड़ा सा डार्क कलर लिया है, आप चाहे तो सेम कलर भी ले सकते हैं। ये ड्रेस आपको पाँच सौ रुपये की बाज़ार में मिलेगी, लेकिन आप इसको सौ या डेढ़ सौ रुपये में तैयार कर लोगे। मेरी एक सौ बीस रुपये में ये तैयार हुई थी। आप सामान को थोड़ा घटा बढ़ाकर कम या ज़्यादा भी कर सकते हो। तो इस तरीके से मैं सारी प्लेट्स को एडजस्ट करके नीचे की तरफ एक रफ स्टिच लगाती चली जाऊंगी और इस सर्कल को कंप्लीट कर लूँगी। तो इतना करने के बाद में अब मैं आपको आगे बताऊंगी कि आगे क्या करना है। अगर आपको ये Kanha ji ki dress पसंद आती है तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं कोशिश करूँगी और अच्छी अच्छी ड्रेस आपको सिखाने की। अब देखिए मैंने इसे उल्टा कर लिया है और उल्टी साइड से जितने भी नेट एक्स्ट्रा है ना इसको भी हमें कट कर देना है, लेकिन इसको फेंकना नहीं है, ये हमें पगड़ी बनाने में यूज़ हो जाएगी, पगड़ी बनाने में काम आ जाएगी। अब देखिए इस तरीके से एक बेस तैयार हो गया है। अब मैंने लिया है ये टिश्यू रिबन, ये ना पंद्रह बीस रुपये का रोल हमें मिल जाता है जहाँ पर हमें ये सारी चीज़ें मिलती हैं। तो इसको मैं इस तरह से हाफ नीचे से और हाफ ऊपर से फोल्ड करके इसके जो कोने हैं यानी कि किनारे हैं वहाँ पर लगाकर फिनिशिंग कर लूँगी। जो नेट का कपड़ा हमने लगाया है उसके ऊपर लगाकर फिनिशिंग कर लेंगे। रेडीमेड ड्रेस में इसी तरीके से आता है, मैंने रेडीमेड ड्रेस को देख के ही इसे बनाया है। तो अगर कोई चीज़ आपको नहीं समझ आती है तो आप मुझे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं, क्योंकि मैं पहली बार बना रही हूँ और पहली बार ही आपके साथ वीडियो शेयर कर रही हूँ। इससे पहले भी मैंने दो साल पहले अपने चैनल पे कान्हा जी की वीडियो शेयर की थी, लेकिन वो सिंपल ड्रेस की थी। अब देखिए मैंने यहाँ पर तीन इंच लंबाई में और दस, तीन इंच चौड़ाई में और दस इंच लंबाई में नेट के फैब्रिक की एक उरेब पट्टी ली है और इसको मैं डबल फोल्ड करूँगी इस तरीके से और थोड़ा सा बाहर निकाल कर सर्कल के उल्टी साइड से स्टिच करूँगी नेफा बनाने के लिए।
आपको उरेब पट्टी लेनी है, यानी कि तिरछी पट्टी लेनी है, डबल करनी है और थोड़ा सा बाहर निकाल कर सर्कल के ऊपर उल्टी साइड से स्टिच करना है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। सीधी साइड से अगर आप स्टिच करोगे तो बिल्कुल भी फिनिशिंग नहीं आएगी। अब देखिए दोनों साइड से मैंने थोड़ी थोड़ी एक्स्ट्रा बाहर की तरफ निकाली हुई है। अब इसको मैं सीधी साइड में पलट लूँगी। अब देखिए ये पतले वाली डोरी है जो पाँच रुपये मीटर आपको इजीली बाज़ार में मिल जाती है और इसका भी रोल आपको अगर आप होलसेल से लोगे तो पंद्रह बीस रुपये में मिल जाएगा और अगर आप रिटेल से लोगे तो पचास रुपये में मिल जाएगा। इसका मैंने पूरा रोल लिया था, जहाँ से मैं सारा सामान लेके आई थी वहीं से मैंने ये रोल भी परचेज़ कर लिया था। Kanha ji ki dress जब मैं देख रही थी तो मैं देख रही थी कि इसमें क्या क्या चीज़ यूज़ हुई है और मैं उन्हीं चीज़ों को परचेज़ करके ले आई थी और पाँच सौ रुपये में मेरी आठ सात कम से कम दस ड्रेस का सामान मिल गया था। उसमें मैंने हैवी भी ड्रेस बनाई है और थोड़ी नॉर्मल मतलब जो मीडियम होती हैं वे भी बनाई हैं। अब मैंने एक सेवन इंच की पट्टी ली है और सेवन इंच चौड़ाई और पंद्रह इंच इसकी लंबाई है। इसको मैंने इस तरीके से फोल्ड कर लिया है, एक बार बीच से फोल्ड किया, उसके बाद हाफ इधर से हाफ इधर से, और इसके ऊपर मैं सिलाई लगा लूँगी। इसका बनाएंगे हम जो हमारा चोली वाला पार्ट होता है ना वो बनाएंगे। सर्कल हमारा नीचे से बन के बिल्कुल तैयार हो गया है, नेफा भी लगा दिया, डोरी भी लगा दिया। अब देखिए इस पट्टी के किनारे के ऊपर भी हम ये टिश्यू रिबन लगाएंगे, जिससे कि हमारी पट्टी में एक अच्छी सी फिनिशिंग आ जाएगी और बिल्कुल हमारी ड्रेस रेडीमेड जैसी ही लगेगी। कोई देखकर कहेगा भी नहीं कि हमने घर पे स्टिच की है। ये ड्रेस बनने के बाद इतनी सुंदर लग रही थी ना, और मेरे कान्हा जी इतने सुंदर लग रहे थे, मुझे खुद भी यकीन नहीं हो रहा था कि ये मैंने घर पे ही स्टिच किया है। और इसके साथ में अगर आप बाज़ार से लोगे तो पगड़ी नहीं मिलेगी, और मैंने इसके साथ में पगड़ी भी स्टिच की है। आप चाहे तो ज्वेलरी भी बना सकते हैं, वो मैं आपको किसी और वीडियो में बताऊंगी। अब देखिए इसको मैंने हाफ से कट कर लिया, उसके बाद मैंने इसको दो इंच निशान लगाया और इस तरीके से थोड़ा सा मतलब मार्जिन लेके इस तरीके से तिरछी सिलाई लगा लेंगे ब्लाउज बनाने के लिए, जो चोली वाला पार्ट हम बनाते हैं। अब हम इसे कट करके बिल्कुल इक्वल कर लेंगे, थोड़ा सा ये ऊपर नीचे हो रहा था। अब इसके बीच में हम हाफ इंच ऊपर की तरफ मैंने ये पतले वाली जो गोटे वाली लैस आती है, ये आपको एक रुपया पर मीटर मिल जाएगी अगर आप रिटेल से लोगे, और होल सेल में ये आपको तीस चालीस रुपये की गुच्छी बीस रुपये में मिल जाती है। तो मैंने ये एक गुच्छी परचेज़ कर ली थी। अब मैंने गोटे को सेंटर निकाल के इस तरह से लगा लिया है, जिससे कि दोनों साइड में बराबर आ गया है और चोली हमारी बनकर तैयार हो गई है। अब मैं अपनी जो हमारी ड्रेस है ना इसे डेकोरेट करूँगी। तो मैंने लिया है ये मोती वाली ड्रेस, पंद्रह रुपये पर मीटर के हिसाब से ये मिल जाती है, होलसेल हो चाहे रिटेल। तो इसको नीचे की तरफ आप इस तरह से रख के स्टिच भी कर सकते हो, लेकिन इसको स्टिच करने में वो मज़ेदारी नहीं है जो इसको चिपकाने में है। तो इसलिए मैं इसको फैबी, जो ये फेवी बॉन्ड है ना, ये काफ़ी स्टिक होता है, पानी में भीगने के बाद भी ये निकलता नहीं है चिपकाने से। तो मैं इसी की हेल्प से इसको बिल्कुल अच्छे से मिला मिला कर चिपका लूँगी, जिससे कि ये मोती बिल्कुल ऐसे अटैच हो जाएगी, ये लेस मोती बिल्कुल ऐसे लगेंगे जैसे कि हमने नेट के ऊपर ही लगाए हैं। ऐसा लगेगा भी नहीं कि हमने लेस लगाई है। और अगर मैं इसे स्टिच करती ना तो ये इतनी अच्छी फिनिशिंग से स्टिच नहीं हो पाती। और अगर आप थोड़ा सा और स्ट्रॉन्ग वर्क चाहते हो तो पहले आप फेवी जो हमारा फैब्रिक ग्लू आता है या फेवी बॉन्ड, इनकी हेल्प से इसे चिपका लो और फिर नीचे की तरफ इसे तुरपाई की हेल्प से पक्का कर लो। तुरपाई कर लो जैसे हम तुरपाई करते हैं। तो पूरे सर्कल में मैंने ये लगा लिया है। अब मैंने ली है ये हार बुट्टी और ये मुझे मिली है आठ रुपये की एक। तो ये होल सेल के रेट हैं, अगर आप रिटेल में लोगे तो ये दस बारह रुपये की शायद आपको एक मिलेगी। और मैंने इस ड्रेस पे लगाने के लिए दस ली हैं। एक का मैंने जो गले का हार है वो बनाया है ग्यारह, और एक मैंने कान्हा जी की पगड़ी पे लगाई है, तो ये मैंने बारह परचेज़ की थी। तो मैं इनको थोड़ी थोड़ी डिस्टेंस पर रख कर देख रही हूँ पहले। तो ये देखिए इस तरीके से ये सेट हो रही हैं और मैं इनको यहीं पर पेस्ट कर दूँगी। तो एक एक को मैं जहाँ से उठाऊँगी फेवी बॉन्ड लगाकर उसको वहीं पे पेस्ट कर दूँगी। तो इस तरीके से मैं इसको पूरी को पेस्ट कर लूँगी। अब देखिए ये मैंने बीच में से उठा ली है, लेकिन मैं इसको यहाँ चिपकाऊँगी नहीं, क्योंकि अगर मैं बीच में से ही चिपका दूँगी तो इनका जो बीच का डिस्टेंस है ना वो ख़राब हो जाएगा। तो मैं इसको यहाँ चिपकाऊँगी, देखिए इस तरीके से चिपकाऊँगी। आप अपने अकॉर्डिंग, अपने कान्हा जी के साइज़ के अकॉर्डिंग इन्हें चिपका सकते हो। मैंने यहाँ पर इन हार बूटी का यूज़ किया है, आप यहाँ पर किसी फ्लावर का या लेस का यूज भी कर सकते हो। जैसे कई सारी पेंच वाली लेस भी आती हैं, उसका यूज़ भी आप कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर जन्माष्टमी स्पेशल हैवी पोशाक बनाई थी, तो इसलिए मैंने इसका यूज़ किया है। अब देखिए मैंने यहाँ पर ली है ये स्टोन वाली लेस, और ये मुझे आठ रुपये पर मीटर पड़ी है होलसेल के प्राइस में। लेकिन अगर आप रिटेल से लोगे ना तो आपको ये दस या बारह रुपये पर मीटर के हिसाब से मिलेगी। तो इसके मैंने छोटे-छोटे पीसेस कट कर लिए हैं इस तरीके से अपने ड्रेस के अकॉर्डिंग, और इनको भी मैंने फेविबॉन्ड की हेल्प से चिपका लिया है। तो मैं इनको सबको चिपका लेती हूँ और उसके बाद आपको दिखाती हूँ। देखिए ये मैंने सारे चिपका लिए हैं और बीच-बीच में ना मैंने ये नग भी चिपका लिए हैं। तो जो हमारी ड्रेस है वो बनकर तैयार हो गई है। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर पसंद आई है तो please like share and subscribe. Bye bye.